Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम ये चार नंबर के कान्हा है हमारे चार नंबर के कान्हा के लिए वुलन पोशाक का बेस बनाने वाले हैं। कैप और ड्रेस दोनों का बेस आपको बना के दिखाने वाली हूँ। तो वीडियो आप स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिए। वीडियो में मैंने कान्हा जी को नाप के दिखा दिया है कि कितने इंच इनकी लंबाई है, क्योंकि किसी किसी को कन्फ्यूज़न होता है, उनके तीन नंबर के कान्हा होंगे तो उनको लगता है कि चार नंबर के कान्हा है। तो ये सब कन्फ्यूज़न क्लियर करने के लिए मैंने नाप के दिखा दिया है। आप भी एक बार अपने कान्हा जी को नाप के उनका साइज ज़रूर पता करें। ये देखिए, इस तरह से हम यहाँ पे पहनाएंगे और पीछे से ये ऐसे करके आएगी ड्रेस। एकदम सिंपल और आसान तरीके से आप इसे बना सकते हैं। मैंने सिर्फ बेस बनाना बताया है। आगे आने वाली वीडियोस में मैं आपको ये ड्रेस डेकोरेट करके भी दिखाऊंगी, वो भी सिंपल और आसान तरीके से। तो आपके पास अगर घर में जो चीज़ें पड़ी हैं उनसे भी आप इसे बहुत अच्छे से डेकोरेट कर पाएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion villa fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। ये देखें, एकदम हमारा गोल सा ये बेस बना हुआ है और ये है इसके साथ मैचिंग की कैप। चार नंबर एक कान्हा को पहना हुआ है। इसके पहले मैंने आपको, अगर आप देखेंगे तो देखिए ये तीन नंबर के कान्हा का बेस है। ये देखिए, ये मैंने प्लेन तरीके से बताया हुआ है, तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और ये रहे हमारे दो नंबर के कान्हा, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये देखें, ये एक नंबर के कान्हा है, इनका भी लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये है हमारे जीरो साइज़ के कान्हा, सभी को मैंने नाप के अच्छे से दिखाया हुआ है। और ये है हमारे डबल जीरो साइज़ के। तो इतना सारा मैंने आपको बनाना बेस बताया हुआ है। आप वीडियो स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिए। ये सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिलेगा, आप वहां से चेक कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेती हूँ और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। इन सभी लोग की कैप देखिए प्लेन है और यहाँ मैंने कैप में ये इस तरह से फ्रिल बना लिया है। आप इन सभी में भी बना सकते हैं सेम तरीके से। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। ये देखिए, मैंने यहाँ पे ये ऊन लिया है, साथ में मैंने यहाँ पे टू एम एम में क्रोशिया हुक ली हुई है। और ये है हमारे चार नंबर के कान्हा जी। अगर इनकी लंबाई आपको नाप के दिखाऊं तो ये देखें, ये इस तरह से यहाँ पे इनकी जो लंबाई है वो हमारी चार इंच से एक पॉइंट कम है, या एग्जैक्ट आप चार इंच बोल सकते हैं। यहाँ पे ये आपको शायद वीडियो में समझ नहीं आ रहा होगा, बट ये है हमारे चार इंच के। ये देखें, ये इस तरह से चार इंच से एक पॉइंट अधिक या कम आ रहा है, तो चार इंच आप मान सकते हैं। तो ये हमने कान्हा जी को लिया हुआ है, साइड करती हूँ। चलिए हम स्टार्ट करते हैं एकदम सिंपल और आसान तरीके से देखेंगे बनाना। ये देखें, ये इस तरह से हमने यहाँ पे एक लूप बनानी है इसमें से ऐसे निकालेंगे और देखिए अपने हुक को डालना है। हुक को डालने के बाद यहाँ पे हमें चेन बनानी है। तो ये देखें, ये इस तरह से ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। हमने यहाँ पे टोटल चौदह चेन बनाई। अब देखिए यहाँ पे एक चेन हमारे हुक में, इसके बाद हम एक और दो दो चेन छोड़ेंगे और जो तीसरी चेन है हम इस तरह से यहाँ तीसरी वाली चेन में डालेंगे और डालने के बाद फंदे को निकाला। देखें तीन फंदे हैं तो तीन से दो और दो से एक कर दिया। फिर हमने इस तरह से किया, यहीं सेम जगह डालेंगे, एक एक चेन में हमें दो दो बार डबल क्रोशिया बनानी है। अब देखिए तीन फंदे हैं तो तीन से दो और दो से एक कर लिया। फिर हमने इस तरह से किया, अब यहाँ पे हम अगली चेन में डालेंगे, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीन से दो और दो से एक कर दिया। फिर हमने इस तरह से किया, यहीं सेम चेन में डालेंगे, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीन से दो और दो से एक कर दिया। इसी तरह यहाँ सभी चेन में हमें दो दो बार डबल क्रोशिया बनानी है। तो चलिए मैं बना के ये पूरी लाइन कंप्लीट करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि ये क्या करना है। ये देखिए हमने एक बार बनाया और यहीं सेम जगह डाल के एक बार और बुन दिया। चलिए बुन लेती हूँ पूरी रो, फिर आगे देखेंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये बना लिया है। अब हमें क्या करना है, ये देखें यहाँ से हम इसे टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद देखें इस तरह से एक दो, दो चेन बनाई। अब ऐसे करेंगे। अब यहाँ देखिए पहली चेन में हमने एक बार डबल क्रोशिया बुना और दूसरी चेन में भी एक बार डबल क्रोशिया बुनूंगी और जो हमारी तीसरी चेन है इसमें हमने दो बार बुनना है। तो ये एक और यही सेम चेन में एक और बार डबल क्रोशिया, इस तरह से ऐसे करके हमें अपनी ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। ये देखें ये एक चेन में एक बार, दूसरी चेन में भी एक बार और जो तीसरी चेन अब आएगी इसमें दो बार, मीन्स दो चेन में एक एक बार और तीसरी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए हमें अपनी ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमारी जो सेकंड रो है वो भी कंप्लीट हो गई। अब थर्ड रो के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे इसे हमने टर्न किया और टर्न करने के बाद ये देखिए हमने यहाँ पे ये एक और दो, दो चेन बनाई। अब इस तरह से करेंगे, यहाँ फर्स्ट चेन में हमने देखें एक बार डबल क्रोशिया, सेकेंड चेन में एक बार डबल क्रोशिया, जो हमारी थर्ड चेन है इसमें भी हमने एक बार डबल क्रोशिया, फोर्थ चेन में एक बार डबल क्रोशिया और जो फिफ्थ चेन आएगी अब इसमें हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, ये एक और यही सेम चेन में एक और बार। इसी तरह से पूरा रो कंप्लीट करेंगे, चार चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया और पांचवी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए। ये देखिए हमारी यहाँ पे थर्ड रो भी कंप्लीट हो गई। अब ये जो हमारी फोर्थ रो है, यहाँ से हमारी स्लीव और पेट पीठ सब अलग होगा, तो आप ये वाली ध्यान से देखें किस तरह से बुननी है। ये देखिए यहाँ से टर्न किया, टर्न करने के बाद हमने एक और दो, दो चेन बनाई, इस तरह से करेंगे। ये जो हमने अभी दो चेन बनाई है इसे भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानते हैं। तो अब जो हमने फर्स्ट चेन में बनाई डबल क्रोशिया, ये हमारी दूसरी डबल क्रोशिया हो गई। इस रो में मैं सभी चेन में एक एक बार ही बनाऊंगी, तो कहीं भी आप कंफ्यूज नहीं होगा कि मैं एक ही चेन में दो बार बनाया है मैंने। तो चलें, ये देखिए हमारा दो हो गया डबल क्रोशिया, ये हमारा अगली चेन में तीन बार हो गया, फिर अगली चेन में चार हो गया, अगली चेन में हमारा पाँच हो गया, अगली चेन में हमारा छः हो गया। हमने यहाँ पे छः डबल क्रोशिया बनाई। अब देखें इसे हम इस तरह से ऐसे लपेटेंगे। लपेटने के बाद यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ चैन का गैप देने के बाद दसवीं चेन में हम बनाएंगे। देखिए इस तरह से दसवीं चेन में हमने बनाना है। ये एक बार हुआ हमारा, फिर अगली चेन में हमारा दो बार हो गया, फिर देखें अगली चेन में हमारा तीन बार हो गया डबल क्रोशिया, और फिर यहाँ पे अगली चेन में हमारा चार बार हो गया, फिर देखें नेक्स्ट चेन में पाँच हो गया, फिर नेक्स्ट चेन में हमारा छः हो गया, फिर नेक्स्ट चेन में सात, नेक्स्ट आठ, नेक्स्ट हमारा नौ, फिर यहाँ पे देखिए नेक्स्ट हमारा दस। तो ये देखिए यहाँ पे हमने टोटल दस डबल क्रोशिया बुन दी है। अब इस तरह से करेंगे, यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ चैन का गैप देने के बाद दसवीं चेन में हमें बुनना है डबल क्रोशिया। तो ये हमारा एक हो गया, ये देखें दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, ये पाँच हो गया, और यहीं इसी चेन में एक और बनाएंगे छः, क्योंकि इधर भी हमें छः चाहिए। तो देखें इधर छः हो गया, इधर छः हो गया, बीच में हमारा दस हो गया। अब इसे हमें टर्न करना है। टर्न करने के बाद इस तरह से एक, दो, दो चेन बनाई, ऐसे करेंगे। अब देखिए फर्स्ट चेन से ही हम सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे, ये ऐसे करके। ये देखें सभी चेन में सिंपली एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते चले जाना है। तो चलिए ये रो कंप्लीट कर दी हूँ, फिर नेक्स्ट रो में बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने अपनी रो जो है वो कंप्लीट कर लिया। ये हमारी यहाँ पे चोली जो है वो रेडी हो गई है। ये देखें इस तरह से ये है हमारी सीधी साइड, ये चोली हमारी रेडी हो गई है। बस हम यहीं से अपना घेर भी स्टार्ट कर लेके आप देखिए किस तरह से बुनना है। यहाँ पे हमने एक और ये दो, दो चेन बनाई, इस तरह से करेंगे। यहाँ पे देखिए फर्स्ट चेन में ही हमने एक बार और यही सेम चेन में हमने एक और बार डबल क्रोशिया बना ली। फिर यहाँ पे अगली चेन में भी हमें दो बार बनाना है। देखिए ये एक और ये हमारा दो। इसी तरह यहाँ सभी चेन में हमें दो दो बार डबल क्रोशिया बनानी है। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारी जो रो है वो कंप्लीट हो गई घेर वाली। एक रो अभी हमने बुनी है, सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया। अब यहाँ से इसे हमें टर्न करना है और टर्न करने के बाद आप देखें इस तरह से एक, दो, दो हमने चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद यहाँ पे देखिए फर्स्ट चेन में हमने इस तरह से एक बार डबल क्रोशिया बनाई और ऐसे करेंगे। और यहाँ देखिए अब ये हम यहाँ चेन में ना बना के दूसरा वाला हम यहाँ इस तरह से डबल क्रोशिया में डाल के हल्का सा खींचेंगे और बुन देंगे। ये देखिए हमारा हो गया। अब इसके बाद अगली चेन में हमने फिर से एक बार डबल क्रोशिया बनाया और फिर अगला वाला ये देखें यहाँ चेन में ना बना के ये जो इसके नीचे डबल क्रोशिया है इसमें हमने डाला, इस तरह से फंदे को निकाला और बुन दिया। आप देखें कितना इजी है। फिर अगला वाला हम चेन में बनाएंगे।
ये देखें, ये ऊपर चेन दिख रही है, इसमें से हमने इस तरह से डबल क्रोशिया बुन दी और फिर इसके बाद वाला ये देखिए, ये है चेन, तो इसके नीचे ये हमारी जो डबल क्रोशिया आ रही है इसमें डाला, इस तरह से फंदे को निकाला, हल्का सा लंबा किया और ये हमने बुन दिया। ये देखें कितना इजी है। इस तरह से घेर बनाने से आपका घेर कभी भी फ्रिल नहीं आएगी, एकदम बराबर बनेगा गोल सा। तो आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। ये देखें ऐसे करके हम अपना पूरा यहाँ से करेंगे। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इतना बुन लिया है। अब हमारी ये रो कंप्लीट ही होने वाली है, तो मैं आपको लास्ट में भी दिखा देती हूँ कि कैसे आपको बुनना है। ये देखिए इतना हमने बुना है। अब ये वाली हमारी चेन है, देखिए इसमें हमने इस तरह से डाला, हुक को निकाला और ये देखिए यहाँ पे हमने इसे लंबा किया और बुन दिया। फिर अगले वाले में हमें इस तरह से बुनना है और फिर अगला वाला ये देखिए ये लास्ट वाला है, तो इसे भी ऐसे उठा के ही बुनेंगे। ये हमारा हो गया। अब हमें क्या करना है, इन दोनों को आपस में ज्वाइंट कर लेना है। ये इस तरह से हमारा ज्वाइंट हो गया। ये देखें यहाँ पे हमारी घेर ऐसे हो गई है। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखिए कि आप किस तरह से बुनेंगे। ये देखिए ये है हमारा उठा वाला। तो सबसे पहले तो यहाँ हमने एक दो दो चेन बनाई और ये देखें यहीं पे हमने ये एक बार डबल क्रोशिया और यहीं सेम चेन में एक और बार डबल क्रोशिया बना दिया। अब देखिए जो हमारा उठा वाला है इसमें हमने डाला, फंदे को निकाला और ये हमने बुन दिया, ये इस तरह से। अब देखिए इसके बाद जो हमारी ये चेन आ रही है इसी में हमें, ये तो हमारा देखें ये उठा वाला है, तो इसके बाद जो चेन आ रही है इसमें हमने एक बार डबल क्रोशिया और यही सेम चेन में एक और बार डबल क्रोशिया बुननी है। ये हमने बुन दिया। और फिर देखिए ये हमारा उठी वाली आ गई है, तो इसी में डाल के इसे फिर उठा लेंगे। ये देखें ये हमारा ऐसे उठते हुए आएगा। और फिर अगली जो चेन है इसमें हमने एक बार डबल क्रोशिया और यही सेम चेन में हमने एक और बार डबल क्रोशिया बनाया। और फिर देखें ये जो हमारा उठते हुए आ रहा है इसे ऐसे लंबा करेंगे और बुन देंगे। फिर अगली जो चेन है इसमें हमने एक बार डबल क्रोशिया और यही सेम चेन में एक और बार डबल क्रोशिया देखिए बनाया। और फिर इसके बाद ये हमारा उठा वाला आ रहा है, तो इसे हमने इस तरह से उठा के बुन दिया। ऐसे ही करके हमें अपनी ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। तो चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने अपनी थर्ड रो भी बुन दी है, कितना आसानी से हमारा आ गया। अब देखिए लास्ट में हम इसे यहाँ पे ज्वाइंट कर देंगे। ये इस तरह से ये हमने ज्वाइंट कर लिया। ज्वाइंट करने के बाद फिर से हमने यहाँ एक और दो, दो चेन बनाई। अब देखिए ये है हमारी चेन जो उठ के आ रही है, इसके बाद हमें यहाँ एक और दो चेन मिल रही हैं। तो देखिए फर्स्ट चेन में हमने इस तरह से एक बार डबल क्रोशिया और इसके बाद जो चेन आएगी इसमें हमने दो बार डबल क्रोशिया बनाना है, एक और ये यहीं सेम चेन में एक और दो। फिर हमने देखें इस तरह से किया। अभी हमारा उठा वाला आ गया है, उभरा वाला, तो इसमें हमने डाला, फंदे को निकाला और निकालने के बाद बुन दिया। ये देखिए, फिर हमने इस तरह से किया। अब यहाँ पे हमें देखिए ये है हमारा उभरा वाला, ये देखिए ये वाली चेन है उभरी वाली, तो हमें इसके बीच में अब दो दो चेन मिलेगी। तो पहली चेन में हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाना है और जो लास्ट वाली दूसरी चेन है इसमें हमने एक और ये दो बार डबल क्रोशिया बना दिया। ये देखिए हो गया। फिर हमने इस तरह से किया और उठाया वाले में इस तरह से बुन दिया। फिर अगली चेन में हमने एक बार और इसके बाद जो चेन आएगी इसमें हम दो बार डबल क्रोशिया बुनेंगे। ये देखिए एक हो गया, ये सेम चेन में एक और बार। फिर ये हमारा उठा वाला आया तो इसे हमने इस तरह से बुन देना है। ये देखिए ऐसे ऐसे करके हम अपना ये पूरा रो कंप्लीट करेंगे। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या कर। ये देखिए ये हमारी रो कंप्लीट हो गई है। अब हमें नेक्स्ट रो में क्या करना है, देखिए अब इस बार हम कोई फंदे नहीं बढ़ाएंगे, जो जैसे जितना है वैसे ही बुनते चले जाएंगे। देखिए दो चेन बनाई और यहाँ पे हमें एक चेन दिख रही है, इसमें एक बार बनाया, फिर अगली चेन में भी एक बार बनाया और इसके बाद ये हमारा उभरा वाला आ गया है। तो देखिए इस तरह से इसमें डाल के ये हमने बुन दिया। और फिर इसके बाद यहाँ पे अब हमें तीन तीन चेन दिखेगी तो तीनों में एक एक बार बुनते चले जाएंगे। ये देखें ये हमने दूसरा और ये हमने तीसरा भी बुन दिया इस तरह से। और फिर देखिए ये हमारा उभरा वाला आया तो हमने इसे उठा के इस तरह से बुन दिया। ऐसे ही पूरी रो कंप्लीट करनी है। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारी ये रो कंप्लीट हो गई। आप देखिए कितना अच्छा सा हमारा एकदम सर्कल में जा रहा है, ये ऐसे ही बनता चला जाएगा। कुछ भी आपको इसमें टेंशन लेने वाली बात नहीं है कि आपका फ्रिल आएगा या कुछ भी। अब देखिए इस बार हम फिर से यहाँ फंदे बढ़ाएंगे। तो देखिए एक और दो, दो चेन बनाई। देखिए फर्स्ट चेन में हमने एक बार और जो हमारी सेकेंड लास्ट चेन है इसमें हमने दो बार बना लेना है, एक और ये दो। अब बीच बीच में हमारा चार चेन हो जाए, चार डबल क्रोशिया हो जाएगा। अब देखिए ये उभरा वाला है तो इसमें हमने डाला, इस तरह से निकाला और बुन दिया। अब यहाँ पे देखें एक दो तीन, तीन दिख रही है डबल क्रोशिया, तो हम तीन से इसे चार करेंगे। देखें एक दो और जब ये जो लास्ट वाली है इसमें हमें दो बार बुन देना है, ये एक बार और यहीं सेम चेन में एक और बार, ये हो गया। अब फिर हमें यहाँ पे इस तरह से उठाना है और ये बुन देना है। ये देखें बुन दिया। फिर हमें वही चीज़ करनी है, एक डबल क्रोशिया, ये देखें दो डबल क्रोशिया और जो लास्ट वाला है इसमें हमें दो बार बनाना है, ये एक और यहीं सेम चेन में एक और बार, बस। अब ये उठा वाला जो है हमारा इसमें हम डाल के और बुन देंगे ये ऐसे करके। तो चलिए मैं इसी तरह से अपना ये वाला रो कंप्लीट करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है।
ये देखिए हमारी ये रो कंप्लीट हो गई है इस तरह से। अब हमें नेक्स्ट रो किस तरह से बुननी है, ये देखें यहाँ पे हमने एक दो दो चेन बनाई। फर्स्ट चेन में हमने इस तरह से एक बार डबल क्रोशिया, सेकेंड चेन में भी एक बार, और जो यहाँ पे अब थर्ड चेन है इसमें दो बार बना लेंगे। देखें एक और ये दो, इस तरह से। अब फिर यहाँ पे हमारा उठा वाला आ गया, इसे हमने बुन देना है। फिर उसके बाद देखिए ये हमने एक चेन में एक बार, दूसरी चेन में एक बार, तीसरी चेन में एक बार, और यहाँ जो चौथी चेन है उसमें भी हम दो बार बनाएंगे। ये देखें ये लास्ट लास्ट वाले में हमने दो बार बुन दिया। अब ये हमारा पाँच पाँच होता जा रहा है। ये हमने इसे फिर से निकाला और बुन दिया। फिर यहाँ पे चार चेन है तो अब इसे हम चार से पाँच कर लेंगे। देखें एक बार, दो बार, तीन बार, और ये चौथे में हम दो बार बनाएंगे, एक और ये दो। इसी तरह से हमें अपना ये पूरा रो कंप्लीट करना है। तो चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इतना बुन दिया है। अब नेक्स्ट रो आप देखें किस तरह से बुनेंगे। अब हमने यहाँ पे बीच बीच में पांच फंदा कर लिया है। अब हमें इस रो में अपने फंदे को बढ़ाना नहीं है। ये देखें इस तरह से एक दो, दो चेन बनाई। अब यहाँ सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना लूंगी। ये देखें इस तरह से सभी चेन में सिर्फ एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेनी है, ये ऐसे करके। ये हमने बढ़ाया नहीं, देखिए लास्ट वाले फंदे में हमारा उभरा वाला आया, इसे हमने इस तरह से बुन दिया। फिर यहाँ बीच में हमें पांच चेन मिलेगी, इन पांचों चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना के फिर अपना उभरा वाला हम बुन देंगे, ये ऐसे करके। ये देखें एकदम सिंपल और आसान तरीका है गाइस, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, बहुत आसानी से आप इसे बना लेंगे। तो चलिए मैं अपनी ये रो कंप्लीट करती हूँ, फिर नेक्स्ट रो में बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारा यहाँ पे ये रेडी हो गया है। अब हमें क्या करना है, इस तरह से एक हम चेन बनाएंगे, बस ये हमारी नॉट हो गई, यहाँ से हमने कट कर देना है। अभी इसमें आप बेस बनाने के बाद ज़रूर कुछ डिज़ाइन बनाएंगे ही, तो ये और थोड़ा बड़ा ही होगा। ये देखें ये इस तरह से। अगर आप नहीं कोई डिज़ाइन बना रहे हैं तो सिंपली इसी तरह से आप इसे लंबा करते चले जाएं। जैसे हमने यहाँ इस बार पांच चेन ही बीच में बनाई है, तो अब अगली रो अब जब बुने तो इसे छः कर लें, फिर अगली जब बुने तो यहाँ पे बीच में सात चेन कर लें, और उसके बाद वाली जब बुने तो सात का सात ही रहने दें। हमने दो रो में एक जैसा बुना है और चौथी रो हमने देखिए दो रो में बढ़ाया है। जैसे इसमें हमने अपना चार कर लिया तो फिर यहाँ पाँच कर लिया और लास्ट वाले में पाँच ही बुन दिया। इस तरह से आप इसे बढ़ा सकते हैं। तो हमारा ये जो बेस है वो कंप्लीट हो गया। अब हम सिंपल से चेन बनाएंगे यहाँ पे डोरी डालने के लिए। चलिए बनाती हूँ, फिर आपको कैप बनाना भी बताऊंगी।
ये देखिए हमने सिंपल सी चेन बना ली है, इससे हम यहाँ पे डोरी डाल देते हैं। एकदम आपका गोल सा बेस बन के रेडी होगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी आपको बनाने में और बहुत ही खूबसूरत लगता है। ये इस तरह से हमने यहाँ पे देखें ये डोरी ली और इसे हम खींच देंगे पकड़ के। तो देखिए यहाँ पे हमारी ये डोरी भी आ गई बांधने के लिए। अब चले हम कैप बनाना देख लेते हैं। कैप के लिए हमने अपना ऊन ले लिया है, इसमें हम लूप बनाएंगे। इस तरह से हमने यहाँ पे एक लूप बनाई। अब इसमें अपने हुक को डालना है और डालने के बाद देखें चेन बनानी है इस तरह से। ये एक, दो, तीन, चार, हमने चार चेन बनाई। फर्स्ट चेन में डाला और इस तरह से ये देखें छोटा सा लूप बनाया हमने यहाँ पे। देखें ये छोटी सी हमारी सर्कल बन के आई है। अब इसमें हमें एक और दो, दो हमने चेन बनाई। ये हमने जो दो चेन बनाते हैं इसे भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानते हैं। तो अब देखिए इसमें हमें सर्कल में डाल के अपनी डबल क्रोशिया बुननी है। तो ये हमारी दूसरी हो गई, फिर सर्कल में डाल के बुना, ये हमारी तीसरी हो गई, फिर सर्कल में डाल के बुना, ये हमारी चौथी हो गई। इसी तरह से हमें यहाँ टोटल चौदह डबल क्रोशिया बनानी है। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। हमने यहाँ पे देखें चौदह अपनी डबल क्रोशिया बना ली। अब यहाँ पे इस तरह से इसे डालेंगे और ज्वाइंट कर देंगे। ये देखें यहाँ पे हमारा सर्कल बन गया है। अब हमें यहाँ पे देखें इस तरह से दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद फर्स्ट चेन में हमने एक बार डबल क्रोशिया, सेकेंड चेन में हमने एक बार डबल क्रोशिया और जो हमारी थर्ड चेन है इसमें हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखें एक और ये दो, इसी तरह से पूरा रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए एक चेन में एक बार, दूसरे चेन में भी एक बार और तीसरे चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए। तो चलिए मैं अपनी ये रो कंप्लीट करती हूँ, फिर नेक्स्ट रो में आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए ये हमारा हो गया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये इस तरह से इसे लॉक कर देंगे। ये हमने ज्वाइंट कर लिया, ये देखिए इस तरह से हो गया। अब यहाँ हमें क्या करना है, इस तरह से दो चेन बनाई और यहाँ सभी चेन में सिर्फ एक एक बार डबल क्रोशिया बुनेंगे, सिर्फ एक एक बार ही बुनना है। तो चलिए मैं यहाँ पे सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बुन लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए ये हमारा हो गया है। अब हमें क्या करना है, इस तरह से एक और दो, दो चेन बनाई और अब यहाँ हम सभी चेन में देखिए तीन फंदे तीनों को एक साथ उतार दिया। इस तरह से हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखें तीनों को जब एक साथ उतार देते हैं तो इसे हम हाफ डबल क्रोशिया बोलते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे सभी चेन में एक एक बार बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये हमारी हाफ डबल क्रोशिया की रो भी कंप्लीट हो गई। अब इस तरह से एक चेन बनाएंगे और सभी चेन में एक एक बार सिंगल क्रोशिया बुनेंगे। ये इस तरह से, ये देखें सभी चेन में सिर्फ एक एक बार सिंगल क्रोशिया बुनना है। तो चलिए मैं यहाँ पे सभी चेन में एक एक बार सिंगल क्रोशिया बुन लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी क्या करना है।
ये देखिए हमने यहाँ पे इतना बुन लिया है। अगर आपने अपनी ड्रेस में दो कलर लगाया हुआ है तो अब ये वाली जो रो हम बुनने जा रहे हैं इसे आप अपने दूसरे कलर से बुन लीजिए। देखिए इस तरह से एक और दो, दो चेन बनानी है और सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाना है। ये देखें ये एक और यही सेम चेन में एक और बार, फिर अगली चेन में भी ये देखें ये एक और यही सेम चेन में एक और बार। इसी तरह से अपना पूरा रो कंप्लीट करेंगे। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमारी कैप जो है वो कंप्लीट हो गई है। हमने लास्ट वाली रो सभी चेन में दो दो बार बुन दिया। ये देखें कितने अच्छे से आ रही है कान्हा जी को। ये चार नंबर के कान्हा को बहुत अच्छे से फिट आ रही है, पर तीन नंबर को भी आ जाएगी। और ये बेस जो आप देख रहे हैं ये भी तीन नंबर को आ जाएगा। तो चलिए पहना के दिखा लेती हूँ। तो ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे ये कान्हा जी को पहना दिया है। ये हमारे हैं चार नंबर के कान्हा। आप देखिए कितने अच्छे से फिट आ गया है। आपको डबल जीरो साइज, जीरो साइज, एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर के कान्हा का भी बेस मिल जाएगा। इन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा, वहां से आप चेक कर लीजिए। तो अगर आपके इन सभी में से कोई भी साइज के कान्हा जी हैं तो उनके लिए आप बना सकते हैं। और इन सभी का साइज भी मैंने नाप के बताया हुआ है। तो अगर आपको किसी भी साइज के कान्हा जी का साइज पता करना हो कि कितने इंच के कान्हा कितने नंबर के होते हैं तो आपको इन सभी वीडियो में मिल जाएगा, आप चेक कर लीजिएगा। तो I hope guys वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।